तो hello gamer, it is me cellzo और Raft के एक और एक एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। फिलहाल भाई जिन्होंने मेरी पुरानी वीडियो देखी होगी तो उनको पता होगा कि यहाँ पर भाई हमने ना काफ़ी ज़्यादा इंजन बना लिए और साथ ही साथ भाई यहाँ पर हम जाने वाले थे एक बहुत बड़े आइलैंड की तरफ। लेकिन भाई यहाँ पर पता क्या दिक्कत आ रही है कि जो हमने यहाँ पर ये इंजन बनाए हैं ना, जो दिखने में इतने बड़े बड़े, लेकिन भाई इनकी स्पीड बहुत ज़्यादा कम है। अब पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है कि यहाँ पर इनकी स्पीड ना बहुत ज़्यादा कम है। मतलब भाई इनको आप चलाओ या ना चलाओ बात एक ही है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्लो चलता है। फिलहाल भाई जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर भाई हमारी जो बोट है ना उसकी भी हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। तो हमें यार उसको भी थोड़ा बहुत रिपेयर करना होगा, थोड़ा बहुत नहीं मतलब पूरा रिपेयर करना होगा। और अभी फ़िलहाल यहाँ पर सुबह का मौसम है तो यहाँ पर सबसे पहले हम अपनी पेट पूजा कर लेते हैं और थोड़ा बहुत पानी शानी भी पी लेते हैं। उसके बाद जाएंगे हम एक नए आइलैंड की तरफ। लेकिन भाई यहाँ पर मेरे एक मिनट भाई ये शार्क हमला कर रही है, इसको पहले यहाँ से भगा दिया जाए। ओ ये तो मर भी गई, क्या बात है भाई, पहला हमला मारा और ये मर चुकी है। तो लगता है आज का दिन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया जाएगा। तो मीट वगैरह हमने ले लिया है शार्क से। और एक मिनट भाई साहब, ये ओ भाई साहब ये तो बहुत बड़ी चट्टान मुझे दिख रही है जो काफ़ी हरा भरा मुझे लग रहा है दिखने में। तो उसके पास जाके देखते हैं क्या पता वहाँ पर हमें कुछ बढ़िया चीज़ें मिल जाए। फिलहाल भाई मैं आपको बता दूं, मैंने अभी तक अपने भाई यहाँ पर ऑक्सीजन ना ही मास्क पा रखा है, ना ही मेरे पास यहाँ पर फ्लिपर वाले जूते हैं। तो हम ज़्यादा देर तो पानी के अंदर नहीं रह पाएंगे और ना ही इतनी तेज़ी से पानी के अंदर चल पाएंगे। फ़िलहाल भाई यहाँ पर मुझे लगता नहीं कुछ मिलेगा। वैसे मैं इस आइलैंड में आ चुका हूँ और मुझे पता भी नहीं कि इधर कुछ मिलता भी था कि नहीं मिलता था। ठीक है, वैसे एक बार चेक कर लेते हैं, क्या पता यहाँ पर कुछ बढ़िया चीज़ें मिल जाएं। और अगर नहीं मिलता तो वैसे भी हम यहाँ पर नए आइलैंड की तरफ जाने वाले हैं। एक मिनट भाई साहब, यहाँ पर हरियाली तो काफ़ी ज़्यादा है, यहाँ पर कुछ ना कुछ तो हमें मिलना ही चाहिए। एक मिनट एक मिनट थोड़ा ढंग से देख लेते हैं। एक मिनट, यहाँ पर पहले मैं शेल्फ चख लूँ, ये नेस्ट बनाने के काम आएगा। ठीक है, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर कुछ खास है नहीं। ए, एक मिनट भाई साहब, नीचे की तरफ कुछ है। ओ यहाँ पर कुछ मिला मुझे। नहीं नहीं ये नहीं है। ओ ये रहा कैरेट। ठीक है भाई, यहाँ पर हमें एक रेसिपी मिल चुकी है और मेरे ख्याल से यहाँ पर हमें इतना ही मिलेगा, इससे ज़्यादा कुछ हमें मिलेगा नहीं, क्योंकि ये आइलैंड नहीं, ये बहुत ही छोटा सा पत्थर लग रहा है मुझे कोई। ठीक है, आइलैंड तो ये है ही नहीं। आ, तो अब हम जाने वाले अपने बेस की तरफ। और हाँ यार, मेरे को एक चीज़ करनी है कि यहाँ पर जो हमने इंजन लगाए हुए हैं ना, हमें उसे यूज़ करना है वो भी पूरी पोटेंशियल से। तो देखते भाई हम इसे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या पता भाई मैं इसको गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहा हूँ तभी ये तेज़ नहीं चल रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर हम कुछ स्कीम लगाने वाले हैं, मेरे दिमाग में एक बहुत बढ़िया आइडिया है तो वो हम यहाँ पर करने वाले, ठीक है। अगर काम बन गया तो भाई हमको पता लग जाएगा कि इंजन को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, और अगर काम नहीं बनेगा तो भाई साहब यहाँ पर ना हमें बहुत ज़्यादा इंजन बनाने होंगे, या फिर यार हमको उसको इस्तेमाल करना ही नहीं आता होगा, ठीक है। तो वो सब का सब आज का आज पता लग जाएगा कि हम अपने इंजन को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल एक मिनट यार, यहाँ पर ना पहले दो तीन अंडे जो इन्होंने दिए हुए हैं ना वो हम चख लेते हैं। यार मेरे को लगता नहीं था कि यार यहाँ पर ना ये जो बर्ड है हमारे बच्चे वगैरह भी देते होंगे, लेकिन नहीं यार ये बस अंडे देते और बच्चे वगैरह नहीं देते। ये तो बेकार बात है यार, इनको बच्चे देने चाहिए था तो मज़ा आ जाता। फ़िलहाल एक मिनट है, ये अंडों को मैं ना यहाँ पर रख देता हूँ, बाद में इनका सूप वगैरह बना के पी लेंगे। एक मिनट पहले अपना जो हमने इसको यहाँ पर रख देते हैं, ठीक है भाई, चारों को चारों को रख दिया है। और एक मिनट भाई साहब यहाँ पर थोड़ा सा ना खाने का भी देख लेते हैं क्योंकि हमें लग रही है भूख। वैसे भाई यहाँ पर काफ़ी टाइम लगाया मैंने मछली को पकड़ने में, पिछली वीडियो में आपने देखा होगा तो यहाँ पर हमारे पास ना सारा खाना ख़त्म हो गया था, तो भाई यहाँ पर हमको काफ़ी मुश्किल से यहाँ पर मछलियाँ वगैरह पकड़नी पड़ी। उसके बाद हमारे पास मछलियाँ वगैरह भी इकट्ठा हो चुकी है। तो फिलहाल एक मिनट यार, इसको कहाँ रखूँ यार, यहाँ पर ना मेरे को एक चीज़ और करनी है, यहाँ पर मेरे को ना अपने बोट को थोड़ा सजाना धजाना है। मतलब भाई हमारी बोट एकदम ही बेकार लगती है, जैसे कि बस यहाँ पर रहने के लिए मैंने बोट को बनाया हुआ है। तो अब हमें इसे थोड़ा ना सजा धजा के भी रखना है और देखते भाई कब इसको सजाएंगे धजाएंगे। फिलहाल तो भाई यहाँ पर हम कुछ नई चीज़ें ट्राई करने वाले हैं, और अगर काम बन गया ना तो मज़ा आ जाएगा, और अगर काम नहीं बना तो भाई बेकार हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ मैं आपको बता देता हूँ। अभी ना मैं अपनी बोट में ना, मतलब ये जो इंजन में जितनी भी एक्स्ट्रा प्लैंक है ना उन सबको तोड़ने वाला हूँ, क्योंकि मेरे को लगता है ना कि यहाँ पर ना ये धीरे इसलिए चल रही है क्योंकि अब हमारी बोट का साइज़ ना बहुत ज़्यादा बड़ा है, तो तभी ये धीरे चल रही है। तो मैं यहाँ पर ये देखना चाहता हूँ कि अगर भाई मैं खाली यहाँ पर छोटे मोटे सामान में इंजन को रखूँ तो क्या ये दौड़ेगा कि नहीं दौड़ेगा, ठीक है। अगर ये तेज़ चलेगा तो सिंपल सा आइडिया है कि यहाँ पर हमारी बोट बहुत ज़्यादा बड़ी है और यहाँ पर पाँच छः इंजन लगाने से बात नहीं बनने वाली है, ठीक है भाई। इसको स्टार्ट करके देखते हैं। तो ये तो अभी भी धीरे धीरे चल रहा है भाई। एक मिनट यार, मैं आगे की तरफ जाता हूँ, इसको भी स्टार्ट करके देखता हूँ। तो ये तो अभी भी धीरे चल रहा है और ये तो हिल भी नहीं रहा भाई साहब। ये क्या बसूड़ी पड़ गई, मेरे को लगा था भाई यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा तेज़ चलने लगेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। तो मेरे को लगता है भाई यहाँ पर हम कुछ ना कुछ तो गलत कर रहे हैं, जिस वजह से ना हम इंजन को पूरे तरीके से यूज़ नहीं कर पा रहे।
मेरे को लगा था भाई ऐसे करने से क्या पता ये बहुत ज़्यादा तेज़ भागेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। तो हम एक नया काम करते हैं, ठीक है। हम ना इस इंजन को थोड़ा दूर बनाते हैं और क्या पता उसके बाद ये चलने लगे, ठीक है। वैसे कई लोग मुझे कह रहे थे कि जो हमारा स्टेयरिंग है ना, मेरे को इंजन के साथ रखना पड़ेगा, तब जाके जो मेरा इंजन है वो बहुत ज़्यादा तेज़ चलेगा। मैं वो भी ट्राई कर चुका हूँ, लेकिन तब भी मेरा इंजन बहुत ज़्यादा धीरे चलता है। तो एक काम करते हैं, अब यहाँ पर ना दो तीन प्लैंक और लगाते हैं, ठीक है। आप देखते जाओ आज हम क्या क्या करने वाले हैं। इस इंजन को तो मैं आज चला के रहूँगा, चाहे जो मर्जी हो जाए, और उसी के बाद हम जाएंगे एक नए आइलैंड की तरफ, ठीक है। क्योंकि जब इंजन चलेगा ना तब हमारी बोट की स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और यहाँ पर हम किसी भी आइलैंड में ना बहुत ज़्यादा जल्दी जा सकते हैं। तो इसका हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। उसके लिए भाई यहाँ पर हमको अपना एक दिन तो वेस्ट करना ही होगा कि यहाँ पर हम समझ सकें कि इंजन से हमें कैसे काम लेना है। वैसे इसको लगाने में थोड़ी दिक्कत आ रही है, ये इंजन बहुत ज़्यादा बड़ा है। वैसे मैं आपको बता दूं, अगर भाई यहाँ पर ना हमारी बोट अभी चल जाएगी ना कहीं पर, तो भाई हम यहाँ पर बहुत बुरे फंस जाएंगे। फंस जाएंगे क्या, हमारी गेम ही ख़त्म हो जाएगी। अभी हम ना एक छोटे से प्लैंक पे खड़े हुए और इंजन इंजन रखे हुए, तो अगर गलती से भी मेरी बोट थोड़ी सी भी इधर उधर होगी ना, तो भाई हमारी बोट भाई समुद्र के रास्ते पता नहीं कहाँ कहाँ जाएगी और हम यहीं पर फंसे रह जाएंगे। तो ये काफ़ी ज़्यादा रिस्की भी है, लेकिन हमने यहाँ पर एंकर वगैरह घेरा हुआ है बोट में, तो बोट तो हिलेगी नहीं। और एक मिनट भाई साहब, यहाँ पर मैंने इंजन को ऑन तो कर दिया है, लेकिन कुछ यार यहाँ पर सोल्यूशन ही नहीं हो रहा यार। बोट बहुत ज़्यादा धीरे चल रही है, आप देख रहे हो यार। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये थोड़ी तेज़ चल रही है मेरे ख्याल से। एक मिनट एक मिनट, मेरे को लगा था भाई ये थोड़ा तेज़ चलने लगा है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये अभी भी बहुत ज़्यादा धीरे चल रहा है। तो ये वाला प्लान हमारा एकदम ही बेकार रहा। मतलब भाई यहाँ पर मेरे को पता नहीं इसको हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं कि ये बहुत ज़्यादा तेज़ चले। फ़िलहाल तो ये बहुत ज़्यादा धीरे चल रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ। आपको समझ में आ रहा तो भाई आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। वैसे कुछ लोगों ने मुझे बताया था कि यहाँ पर ना हमें स्टेयरिंग वगैरह लगाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा तेज़ चलेगा, वो मैंने करके देख लिया और लेकिन ये धीरे का धीरे ही चल रहा है। तो काम करता भाई, वापस से चलते हैं अपनी बोट की तरफ, ठीक है। ये सारा आइडिया हमारा फेल हो गया। मेरे को लगा था भाई यहाँ पर ये आइडिया काम करेगा, लेकिन ये फेल हो गया। खैर चलो कोई बात नहीं भाई, यहाँ पर कम से कम हमने ट्राई तो करा। अब ये आइडिया फेल हो गया तो हम वापस से जाने वाले अपने बोट की तरफ। एक मिनट भाई साहब, ओह मैं कहने वाला था कि नीचे शार्क घूम रही है तो हमें थोड़ा बचना चाहिए, और उसी टाइम शार्क ने हम पे अटैक कर दिया। खैर भाई यहाँ पर जो हमने आइडिया सोचा था वो बिल्कुल ही बेकार रहा। तो अब हम वापस से लगाने वाले ट्रेन को उनकी जगह में और एक बार और ट्राई करके देखेंगे, ठीक है। फ़िलहाल तो भाई हमारा यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट हो गया। टाइम क्या, हमारा यहाँ पर पूरा एक दिन वेस्ट हो गया है लगभग लगभग। तो एक काम करते हैं भाई, वैसे भी हमारी बोट की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, हमें इनको भी रिपेयर वगैरह करना होगा, क्योंकि शार्क भाई यहाँ पर देख रहे हो कितना ज़्यादा प्लैंक वगैरह हमारा बर्बाद कर दिया है।
तो इन सबको हमें रिपेयर करना पड़ेगा। एक मिनट, तो देख रहे हो भाई कितना ज़्यादा इसने भाई यहाँ पर बर्बाद करके रख दिया है। मैं भाई यहाँ पर ना और चीज़ें ट्राई कर रहा था और इस, इस चक्कर में मैंने अपनी बोट पे ध्यान ही नहीं दिया और देखो भाई इसने कितना ज़्यादा हमारा नुकसान कर दिया। तो एक काम करते भाई, अब यहाँ पर बोट को वापस से रिपेयर कर देते हैं और ये जो हमारे इंजन वगैरह हमने लगाए हैं ना, इनको भाई दोबारा, एक मिनट भाई साहब दोबारा से आ गया यार इतनी जल्दी, अभी तो इसको मार के हटाऊँ मैं। मतलब भाई यार ये मुझे समझती क्या है? आ जा भाई, मैं तो डरता नहीं हूँ, इधर आ। ये ले पहले तो एक खा, किधर भाग रही है यार ये डरपोक बहुत है, जब मैं लड़ने में आता हूँ ना ये भाग जाती है। और भाई साहब मेरे को पता कब डर लगता है, जब ये ऐसे आती है मेरे पास। देखो जैसे आप नीचे आओगे ये देखो भाई बड़ा सा मुंह दिखता है, तब मुझे थोड़ा डर लगता है। हालांकि भाई यहाँ पर अब शार्क को मारना मेरे लिए ना बच्चों का खेल हो गया है। मैं अब डरता नहीं हूँ शार्क से, पहले बहुत डर लगता था मेरे को शार्क से, लेकिन अब देखो अब तो भाई इसको मैं यार बच्चे की तरह मानता हूँ। तो फिलहाल भाई यहाँ पर हाँ, हमें क्या करना था, सबसे पहले तो भाई यहाँ पर जो इंजन हमने उखाड़े हैं ना उनको वापस लगा देते, ये किसी काम के नहीं है। मेरे को लगा था भाई ये लगाने के बाद तो हमारी बोट हवा से बात करेगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है भाई, ये तो हवा से क्या, ये तो कछुए जितनी तेज़ चलती है। तो एक मिनट भाई यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ थोड़ा एक बारी और ट्राई करके देखते हैं, ठीक है। मेरा मन नहीं मान रहा है क्योंकि अब मेरे को बहुत ज़्यादा उम्मीद थी इससे कि ये हमारी बोट को बहुत ज़्यादा तेज़ भगाएगा, पर चलो कोई बात नहीं यार, छोड़ो यार, जो भी अब हमने सोचा था वो सब भाई नहीं हो रहा, तो अब हम क्या करें। तो अभी फ़िलहाल भाई इसको हम थोड़ा ना प्रोटेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि अगर शार्क ने हमला करा ना तो भाई ये पूरा का पूरा जो इंजन है ये साथ ले जाएगी। तो हम इसको प्रोटेक्ट करने के लिए ना इसके आसपास ना ये प्लैंक वगैरह लगा देते हैं। इससे भाई पहले वो प्लैंक पे अटैक करेगी और उसके बाद हमारे इंजन में, तो इससे भाई हमारा इंजन काफ़ी देर तक बचा रहेगा और उसके बाद हमें मौका मिल जाएगा कि यहाँ पर हम अपनी बोट को रिपेयर कर सके, ठीक है। तो फिलहाल भाई यहाँ पर तो शाम क्या रात होने वाली है मेरे ख्याल से। मैंने आपको कहा था ना यहाँ पर मेरा एक दिन वेस्ट हो गया है और यार बहुत ज़्यादा बेकार हो गया। वैसे कल सुबह भाई हम यहाँ पर, कल सुबह के हम अभी निकलने वाले हैं, ठीक है, बोट को रिपेयर कर देते हैं और उसके बाद भाई यहाँ पर हम निकलने वाले एक नए आइलैंड की तलाश में। वैसे भाई यहाँ पर हमें ना और कुछ भी काम करना था। अब जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर भाई हमने ना अपने एनिमल्स वगैरह बढ़ा लिए, तो यहाँ पर हमके उनको खाने की जगह भी बढ़ानी होगी। तो फिलहाल भाई हम लास्ट वाली ट्राई करके देख रहे हैं इसको, अगर काम बन गया ना तो बहुत ज़्यादा बढ़िया, और अगर काम नहीं बना ना मैं तो भाई इसको चक्के ही फेंक दूंगा। मेरा इतना ज़्यादा दिमाग ख़राब हो रहा है ना, मैंने इतनी उम्मीदों से इसको बनाया था लेकिन ये किसी काम का नहीं है। खैर एक बारी हो, अरे यार पक्का यहाँ पर कुछ ना कुछ गड़बड़ होने वाली है, मेरे बोलने से पहले ही मैं गिर गया। खैर भाई यहाँ पर मैं चाहूँगा कुछ भी गलत ना हो, तो ये लास्ट वाले को स्टार्ट कर देते हैं। और राइट गाइस भाई यहाँ पर सबके सब स्टार्ट हो चुके हैं और एकदम सही डायरेक्शन में हम चल रहे हैं ना मेरे ख्याल से। हाँ ठीक है भाई, तो ये अपना जो इसको ऊपर कर लेते हैं, ठीक है भाई। ओ भाई साहब ओ भाई साहब यहाँ पर तो बहुत ज्यादा तेज चल रहे हो भाई, देख रहे हो क्या बात है। अरे यार मेरे को लगा नहीं था भाई यहाँ पर हम इतने ज्यादा तेज चलेंगे, मतलब हमारे इंजन पूरी तरीके से काम कर रहे हैं। ओ भाई साहब देख रहे हो कितना ज्यादा धुआं निकल रहा है, मतलब हम भाई बहुत ज्यादा तेज चल रहे हैं। एक काम करते हैं, पहले इन सबको बंद करते हैं और मजे से सोते हैं, ठीक है, क्योंकि यार अभी तो फिलहाल मुझे कुछ भी नहीं दिख रहा है, ठीक है। एक काम करते हैं, यहाँ पर हम सो जाते हैं और सुबह उठ के देखते हैं भाई हमारे इंजन क्या वाकई में काम करते कि नहीं करते। वैसा भाई मेरे को तो लग रहा है यहाँ पर हमारे इंजन ठीक हो चुके हैं और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इसको देखने के लिए सुबह। तो एक काम करते हैं, पहले तो भाई यहाँ पर खाने का भी सामान रख देते हैं ताकि जब मैं सुबह उठूँ ना तो मेरा यहाँ पर खाना तैयार हो। तो भाई सो जाते हैं। वैसे तो भाई यहाँ पर अब सुबह हो चुकी है और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ देखने के लिए कि हमारी बोट कितनी ज़्यादा तेज़ भागती है। तो एक मिनट भाई साहब, यहाँ पर तूफान तो अभी भी आ रहा है। मेरे को लगा था भाई सुबह होते होते तूफान शांत हो जाएगा, लेकिन तूफान अभी भी आ रहा है। फिलहाल भाई यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हमारे मुर्गियों ने अंडे कितने ज़्यादा दिए। एक मिनट भाई साहब, इसको साइड रख देते हैं। ओ मेरे को प्यास लगने लग गई यार, मैंने ध्यान ही नहीं दिया कि मेरे को प्यास लगने वाली है। ठीक है भाई, यहाँ पर शुक्र है हमने पहले से पानी रखा हुआ था और हमने वो पी लिया है। तो भाई यहाँ पर कल हमने देखा था रात को कि यहाँ पर जो हमारे इंजन है ना वो तो भाई अब पूरे तरीके से तेज़ चलने लग गए, लेकिन आ, मेरे को नहीं पता वो कैसे काम करता है। कल तो बस मैंने उनको स्टार्ट कर दिया और हमारी जो बोट है ना वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ चलने लगी थी। तो अभी हम यहाँ पर दोबारा से ट्राई करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले भाई यहाँ पर ना हम थोड़ा अपना खाना पीना खा लेते हैं। और अभी फ़िलहाल मैं बना रहा हूँ यहाँ पर एक कटोरी, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी टाइम से मैंने सूप बनाने को रखा हुआ है। तो भाई यहाँ पर उसको पीने के लिए हमें कटोरी चाहिए होगी। और एक मिनट भाई साहब, ये गर्मा गर्म सूप ना काफ़ी टाइम से वेट कर रहा था मेरा, और फाइनली हमने इसको पी लिया है। और यहाँ पर अंडे का अब सूप बनाने वाले हैं। ठीक है भाई, यहाँ पर अंडे का सूप रेडी हो रहा है। उतना भाई जो हमने कल शार्क मारी थी उसका जो मीट है वो रेडी हो चुका है, तो वो भी हमने खा लिया है। और यहाँ पर दो मीट जो बचे हुए थे उनको पकाने के लिए हमने रख दिया है। तो फिलहाल भाई ये जो कटोरी हमने बना के रखी है इनको वापस से उनकी जगह में रख देते हैं। और यहाँ पर यार मेरे को अपनी इन्वेंट्री खाली भी करनी है, ये पूरी की पूरी भरी हुई है। और वैसे मेरे को ना यहाँ पर एक जूता मिला था और इस जूते का हम पता है क्या इस्तेमाल कर सकते हैं। हम इसको पहनने तो बिल्कुल भी नहीं वाले हैं, ठीक है, ये पहनने लायक नहीं है। हम भाई यहाँ पर ना इसके अंदर उगा सकते हैं एक छोटा सा पौधा। तो वैसे ये लगाने की कोई लोड नहीं है मेरे पास, वही बड़े बड़े मैं पौधे लगा सकता हूँ, लेकिन ये मुझे बहुत बढ़िया लगा। एक मिनट भाई साहब, जो हमारा यहाँ पर सूप था वो बन हाँ बन के रेडी हो चुका है। और यहाँ पर ना मेरे पास दो तीन अंडे और पड़े, तो इनको भी यहाँ पर रख देते हैं। अगले बार हम इसी का सूप बनाएंगे। और सूप से मुझे एक और एक बात याद आई कि यहाँ पर जो हम एनिमल्स लेके आए थे उनका भाई ऊन काटने का टाइम हो चुका है। तो जाते हैं भाई और इनकी जो ऊन वगैरह हम काट लेते हैं और इन ऊन की मदद से भाई हम बना पाएंगे अपने लिए बढ़िया सा आर्मर।
तो एक मिनट भाई, यहाँ पर एक का काट दिया और दूसरे का भी यहाँ पर ऊन कट चुका है। और यहाँ पर अभी हमारे पास दो ऊन है, ठीक है। फिलहाल भाई यहाँ पर घासें उग क्यों नहीं रही है यार? लगता है यहाँ पर जानवर वगैरह हमने कुछ ज़्यादा ही ले लिए कि यहाँ पर वो घासों को इतनी तेज़ी से खा रहे हैं ना कि उनको उगने तक का मौका नहीं मिल रहा है। फिलहाल भाई कल हमने यहाँ पर देखा था कि यहाँ पर जो हमारे इंजन है ना भाई वो बहुत बढ़िया ढंग से काम कर रहे हैं। हालांकि शुरू शुरू में बिल्कुल ही वो बेकार ढंग से काम कर रहे थे, लेकिन अब हमारे जो इंजन है ना भाई बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। तो अब हम इनको ऑन करने वाले हैं और जाने वाले एक नए आइलैंड की तरफ, ठीक है। और अब हमारी जो स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो चुकी है, तो अब हम ना कोई से भी आइलैंड में ना चुटकियों में पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पर कुछ आइलैंड को हम, एक मिनट भाई साहब, पहले हम ना यहाँ पर थोड़ा सा पानी दे देते हैं, ठीक है। जो हमारी मशीन है ना वो काफ़ी धीरे काम कर रही है, तो यहाँ पर हमें खुद से इनको पानी देना होगा। एक मिनट, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ ही देर में अब पानी वगैरह हमने दे दिया है, तो घासें वगैरह उगनी शुरू हो जाएगी। तो अभी हम जा रहे हैं एक नए आइलैंड की तरफ जो कि सामने ही है, जो हमसे मेरे ख्याल से 500 किलोमीटर कुछ दूर होगा। तो चलते उसी तरफ। और एक इंजन मैंने शुरू कर दिया है। एक मिनट, इनकी इन सबकी डायरेक्शन चेंज करनी होगी। तो तीनों के तीनों यहाँ पर शुरू हो चुके हैं और दो हमने यहाँ पर लगाए और ये बहुत ज़्यादा तेज़ चलने वाले, ठीक है। एक मिनट, ये अभी बहुत ज़्यादा स्लो चल रहे हैं। अभी हमने यहाँ पर ना एंकर को नहीं हटाया है, नहीं नहीं एंकर को हटा दिया और ये कितने ज़्यादा तेज़ घूम रहे, देख रहे हो। ओ भाई साहब देखो, इतनी तेज़ी से अगर हम चलेंगे ना तो बहुत जल्दी हम आइलैंड में पहुंच जाएंगे। फिलहाल तो भाई यहाँ पर तूफान भी काफ़ी ज़्यादा तेज़ चल रहा है, आप देख रहे हो तूफान भी काफ़ी ज़्यादा तेज़ चल रहा है। और एक मिनट भाई साहब, यहाँ पर बोट को हमें थोड़ा सा घुमाना होगा। भाई यहाँ पर अब मुझे ना फील आ रहा है पूरा कैप्टन टाइप का, लाइक मैं किसी यार शिप का कैप्टन हूँ और भाई यहाँ पर मैं जहाँ चाहूँ अपनी शिप को मोड़ सकता हूँ। फिलहाल तो भाई यहाँ पर इंजन काफ़ी बढ़िया से काम कर रहे हैं और अब भाई हमें ना हवा की डायरेक्शन में जाने की लोड नहीं है, हम जहाँ, ओ भाई साहब सामने की तरफ देख रहे हो भाई कितना बड़ा आइलैंड, यहाँ पर जाके मज़ा आएगा और यहाँ पर मिलेंगे हमें नए नए जानवर। तो एक काम करते बोट को भाई वहीं पर घुमा लेते हैं। ओह भाई साहब कितना ज़्यादा ऊंचा दिख रहा है ना वो। मेरे ख्याल से मैं यहाँ पर आ चुका हूँ कि नहीं आया हूँ मुझे पता नहीं, लेकिन ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। तो एक मिनट हम एक काम करेंगे, अगर हमें यहाँ पर कुछ एनिमल दिख गए तो बढ़िया, नहीं तो भाई यहाँ से हम किसी और आइलैंड की तरफ चलेंगे। और वैसे भी ना अब हमें यहाँ पर ज़्यादा देर रुकने की लोड़ नहीं है। अब हमारे पास भाई यहाँ पर इंजन लगे हुए जो हमें कहीं भी काफ़ी तेज़ी से ले जा सकते हैं। हमें बस अपने मीटर में देखना है कि कहाँ पर कौन सा आइलैंड है और बस अपनी शिप को वहाँ पर मोड़ लेना है। तो फिलहाल तो भाई अभी मुझे काफ़ी बढ़िया फील हो रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं भाई यहाँ पर कप्तान जैक स्पैरो हूँ और भाई मैं जहाँ चाहूँ अपनी बोट को वहाँ पर मोड़ सकता हूँ। तो फिलहाल तो भाई यहाँ पर मैं कोई बढ़िया सी पार्किंग देख रहा हूँ जहाँ पर मैं अपने इस बड़े से बोट को पार्क कर सकूँ।
तो एक मिनट भाई साहब, यहाँ पर मुझे ना कोई भी एनिमल वगैरह तो नहीं दिख रहा है। ऊपर की तरफ मुझे वो ख़तरनाक पक्षी ज़रूर दिख रहा है, लेकिन कोई एनिमल नहीं दिख रहा है। एक काम करते हैं, थोड़ा यहाँ वहाँ घूम के देखते हैं, क्या पता यहाँ पर हमें कोई एनिमल दिख ही जाए और हम भाई वहीं पर ही अपनी बोट को रोकने वाले हैं, क्योंकि मैं चाहूँगा ना इस आइलैंड में मैं ज़्यादा टाइम रुकूँ ना, ठीक है। हमें भाई यहाँ पर नए आइलैंड की तरफ जाना है और मेरे ख्याल से इस आइलैंड में मैं पहले भी आ चुका हूँ, ऐसा मुझे लग रहा है। अब जाकर ही पता लगेगा। एक मिनट भाई साहब, ये बड़ा सा पत्थर मेरे सामने आ गया है, तो बोट को थोड़ा सा मोड़ना पड़ेगा। भाई मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है, ऐसे चलाने का मज़ा ही कुछ हो रहा है। ऐसा लग रहा है भाई मैं कैप्टन हूँ, हालांकि मैंने आपको ये तीसरी बारी बोल दिया है, लेकिन मेरे को बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। एक मिनट भाई साहब, मैं अपनी बोट को पार कहाँ करूँ? ओ एक मिनट यार, ये मुझे बहुत परेशान कर रही है। शुक्र है भाई यहाँ पर मैंने ना इंजन के सामने या कुछ एक्स्ट्रा प्लैंक रखे हुए, नहीं तो भाई यहाँ पर मेरे को हमेशा एक ही डर होता कहीं शार्क यार मेरे ना इंजन पे हमला ना कर दे ताकि मेरे इंजन ख़राब हो जाए। और मेरे ख्याल से ये जगह पार्किंग के लिए बेकार है यार, हमें कोई बढ़िया सी जगह देखनी होगी। वैसे भी अब तो एक मिनट यार, मेरे जो ये है ना बोट की रफ्तार अब पहले से धीरे हो चुकी है। मेरे ख्याल से ये इसलिए हो रहा है क्योंकि भाई यहाँ पर जो प्लैंक वगैरह ना वो ख़त्म होने लगे होंगे। मेरे को लग रहा है यहाँ पर थोड़ी सी इसकी रफ्तार कम हो गई है। एक मिनट भाई साहब, पहले मैं इसे पार कर लेता हूँ कहीं पर, उसके बाद देखता हूँ प्लैंक कमी हो गई है कि ये धीरे ही चलने लग गया है। एक मिनट एक मिनट, ये जगह, एक मिनट यार, बीच में पत्थर सा आ गया। और एक ये जगह मुझे वैसे बढ़िया लगी है पार्क करने के लिए। एक काम करते हैं, पहले थोड़ा इसको साइड में मोड़ लेते हैं, बीच में पत्थर आ रहा है, कहीं यार मेरी जो बोट है ना पत्थर के बीच में ना अटक जाए। तो हाँ, अब यहाँ पर हम बोट को पूरा घुमा लेते हैं। हाँ, अब ये जगह मुझे सही लग रही है पार्किंग के लिए, यहाँ पर किसी का हमें खतरा भी नहीं है। और भाई बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है, मज़ा आ रहा है मेरे को तो बहुत। ये लगा के ना इंजन जब से काम कर रहा है मेरे को मज़ा आने लग गया है। और ये लो भाई, हमने अपना एंकर गेर दिया है और जैसे ही मैं अपना एंकर गेरता हूँ ना, मेरे इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। शायद से शुरुआत में हम यही गलती कर रहे होंगे कि यहाँ पर हम एंकर गेर के अपने इंजन को स्टार्ट कर रहे होंगे। मेरे को तो ये लग रहा है कि यही गलती हम कर रहे थे और अब भाई हम वो गलती नहीं कर रहे, इसलिए हमारी जो बोट है अब काफ़ी तेज़ी से चल रही है। लेकिन एक मिनट भाई साहब, ये घूम क्यों रही है इतनी? तो गाइस भाई हमको आइलैंड तो मिल चुका है और ये आइलैंड काफ़ी ज़्यादा बड़ा भी है। खैर भाई अब हमें यहाँ पर ना ये देखना है कि इस आइलैंड के अंदर हमें कोई ना कोई जानवर मिलता है कि नहीं मिलता। लेकिन उससे पहले भाई यहाँ पर हम अपनी बोट को चेक कर लेते हैं, कहीं पर कोई प्लैंक वगैरह की कमी तो नहीं है, क्योंकि भाई यहाँ पर मैं अपना बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता भाई यहाँ पर मैं यहाँ पूरे आइलैंड की खोज कर रहा हूँ और शार्क यार मेरे जो एक Raft को भाई ख़राब कर दे, ठीक है। मैं बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेने वाला हूँ क्योंकि अब तो गेम में मज़ा आने लगा है।
अब तो भाई यहाँ पर हमारे अब बोट की स्पीड बढ़ चुकी है। तो फिलहाल भाई यहाँ पर मैं अपना खाना पानी इकट्ठा कर रहा हूँ, क्योंकि अभी हम जाने वाले आइलैंड के अंदर और शायद से भाई हमें आइलैंड में छानबीन करते हुए काफ़ी ज़्यादा टाइम लग सकता है। इसलिए भाई अपना ना खाना ही, इसलिए ना भाई अपना, इसलिए ना भाई अपना खाना पानी साथ लेके चलो, क्योंकि आपको नहीं पता वहाँ पर भाई आपको कौन सा जानवर दिख जाए जिसे आप मारना चाहते हो या पकड़ना चाहते हो, और कब आपको भूख या प्यास लग जाए वो भी आप नहीं बता सकते। इसलिए भाई यहाँ पर अपना खाना पानी साथ लेके चलो और चलते हैं भाई, देखते हैं वहाँ पर हमें क्या नया मिलता है। तो ठीक है गाइस भाई यहाँ पर मैंने खाना पानी ले लिया है और अब हम चलते हैं आइलैंड की तरफ और इसको एक्सप्लोर करते हैं, देखते हैं यहाँ पर हमें कौन कौन से जानवर देखने को मिलते हैं। एक मिनट भाई साहब, ये कुछ एक्स्ट्रा सामान मैंने रखा हुआ था तो उसको वापस हम रख देते हैं, क्योंकि सब कुछ तो भाई हमें आइलैंड के अंदर ही मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमें खाली हाथ आना है और थोड़ा सा भाई खाना और बढ़ा लेते हैं, क्या पता हमें यहाँ पर कितना ज़्यादा टाइम लग जाए, ठीक है, क्योंकि आइलैंड ना बहुत ज़्यादा बड़ा है तो शायद से हमें यहाँ पर ज़्यादा टाइम लग सकता है। और वैसे भी हमें यहाँ पर नए नए एनिमल की खोज करनी है, अगर कोई नया एनिमल दिखता है ना हमें तो भाई हमें उसे पकड़ के लेके आना है। तो देखते भाई यहाँ पर कोई, ए ओ भाई, अरे भाई यार मेरे को, ओ भाई साहब इसने शुरू में हम पे अटैक कर दिया, हमें संभलने तक का मौका नहीं दिया। मेरे को लगा नहीं था ये मेरे पे अटैक करेगा, मैं इसको हल्के में ले रहा था। एक मिनट रुको तो मैं ये ब... अरे भाई साहब ये तो बड़ा फुर्तीला है। मैं इसको हल्के में ले रहा हूँ कि यार ये कुछ करेगा नहीं करेगा नहीं, लेकिन इसने देखो मेरे को दो बार ही हिट कर दिया है। एक मिनट इतनी दूर से मारता हूँ, ओ क्या मारा भाई इतनी दूर से, अरे मिस हो गया, पास से नहीं लगा लेकिन दूर से लग गया। कहाँ जा रहा है भाग के, एक मिनट रुक जा, अरे वापिस तो आ, मेरे को तेरी लोड है, तेरे से मेरे को लेदर मिल जाएगा और उससे हम बना पाएंगे अपने लिए आर्मर। तो मेरे ख्याल से मरने वाला है, दो तीन तो हमने इसके मार दिए। एक मिनट पानी के अंदर चल जाओ भाई, इसको मारना है तो पानी के अंदर ही रहो। और ये ओ मर गया, ठीक है। वैसे इसको मारना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा फुर्तीला था भाई, इससे ज़्यादा फुर्तीला मैंने कोई जंगली सुअर देखा नहीं भाई। इसने हम पे दो बार ही अटैक कर दिया देखते ही देखते, नहीं तो आमतौर पे ये मुझे छू भी नहीं पाता। एक मिनट भाई साहब, पानी के अंदर दिख रही है मुझे परछाई शार्क की, जो काफ़ी ज़्यादा डरावनी लग रही है। देख रहे हो भाई कितना ज़्यादा डरावना लग रहा है कि आप समुद्र के अंदर डूबे हो और आपको शार्क की परछाई दिख जाए, शार्क ना दिखे आपको, खाली शार्क की परछाई, वही आपको डराने के लिए काफ़ी है। तो फिलहाल भाई यहाँ पर हो चुकी है रात, और आपको पता है मैं रात को ना ज़्यादा घूमता नहीं हूँ, क्योंकि रात को मेरी हल्की सी फट जाती है। पता नहीं भाई यहाँ पर आपको कौन सा जानवर मिल जाए। और आ, मेरे ख्याल से बारिश भी होने लगी क्या यहाँ पर?
मेरे को लग रहा है भाई यहाँ पर बारिश भी हो रही है क्या? नहीं नहीं बारिश नहीं हो रही, रात को आवाज़ ही यहाँ पर ऐसे आ रही है। ओ ओ भाई साहब मेरे ख्याल से तूफान आने वाला है, तो हमें वापस से जाना पड़ेगा अपने शेल्टर की तरफ। लेकिन भाई यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ कि हमें कोई जानवर देखने को मिल जाएगा तो मज़ा आ जाएगा। ओ यहाँ पर हमें मिल गया वाटरमेलन, ठीक है भाई खाने का बंदोबस्त तो हो गया है, लेकिन हमें यहाँ पर चाहिए था कोई जानवर जिसे हम पकड़ के ना अपने जो शेल्टर में ले जा सके और उसको पाल सके। तो यहाँ पर मुझे कुछ खास दिख नहीं रहा। एक तो भाई यहाँ पर इतना ज़्यादा अंधेरा हो गया, तो हम वापस से चलते हैं अपने Raft में और वहीं पर ही सोते हैं और सुबह उठ के देखते हैं यहाँ पर हमें क्या मिलता है। वैसे एक जंगली जानवर को तो मैंने ठिकाने लगा दिया है, अब बस यहाँ पर दो तीन रहते होंगे और उसको ठिकाने लगाने के बाद, एक मिनट भाई साहब यहाँ पर बारिश स्टार्ट होगी। <laughs> मेरे को लग ही रहा था कि यहाँ पर तूफान या बारिश कुछ ना कुछ तो आने वाली है और बारिश स्टार्ट हो गई है। और यहाँ पर हम सो के, ओ भाई साहब मुझे लग रही है भूख, पता नहीं क्या हो रहा है पिछले एक दो दिन से मैं अपने खाने पीने में ध्यान नहीं दे रहा हूँ। लो भाई अब मुझे भूख मेरी मिट चुकी है, ठीक है। और अरे यार मौसम आज अच्छा नहीं है यार, देख रहे हो कितना बेकार मौसम है। एक तो बारिश हो रही है और यहाँ पर अभी इतनी ना रोशनी भी नहीं है, तो हमें थोड़ा वेट करना होगा, बारिश कम हो या फिर मौसम थोड़ा साफ़ हो जाए, तब तक हम भाई बोट में रहने वाले और देखते हैं यहाँ पर हमें कोई नया जानवर दिख जाएगा तो मज़ा आ जाएगा। और राइट गाइस भाई यहाँ पर हो चुकी है सुबह और फिलहाल मैं आपको बता दूं कि कल का दिन तो बहुत ज़्यादा बोरिंग निकला था। कल यार पूरे दिन ना यार तूफान आता रहा, बारिश आती रही, मौसम बिल्कुल भी सही नहीं हुआ था, इसलिए भाई मैं ना आइलैंड में गया ही नहीं था। हाँ एक दो बारी गया था, लेकिन भाई मैं आपको बताने भूल गया, जब मैं एक दो बारी गया था ना आइलैंड में देखने के लिए नए नए एनिमल, तो वहाँ पर मुझे एक नया एनिमल दिखा। मतलब नया एनिमल नहीं था, जो हमने यहाँ पर मुर्गियाँ पाली है ना उनका रंग नीला है, लेकिन जो मैंने आइलैंड में मुर्गियाँ देखी थी ना उनका रंग था लाल। तो शायद से हो सकता है वो जो मुर्गियाँ हैं उनको अगर हम नीली मुर्गियों के साथ रखेंगे तो शायद हमें ना उनके बच्चे देखने को मिल जाएंगे। अब मुझे नहीं पता ये होगा कि नहीं होगा, लेकिन भाई यहाँ पर हम दोबारा से जाने वाले आइलैंड में और यहाँ पर जो लाल रंग की मुर्गियाँ हैं ना उनको लेके आने वाले। लेकिन भाई यहाँ पर कहानी में एक ट्विस्ट है कि वो मुर्गियों को पकड़ने के लिए ना हमको भाई वो जो खतरनाक सा दिखने वाला जो पक्षी है उसको मारना पड़ेगा। और साथ ही साथ भाई यहाँ पर मैंने ना दो तीन पफी फिश को मार के उनसे भाई अपना ना नेट बना लिया था। तो यहाँ पर हमारे पास कम से कम तीन या चार नेट है, तो यहाँ पर हम चार एनिमल तो पकड़ ही सकते हैं या फिर दो एनिमल तो पकड़ ही सकते हैं। और मैंने यहाँ पर ना दो अलग अलग रंग के मुर्गियाँ देखी थी, लेकिन अभी मुद्दे की बात यह है, ओ देखो भाई ये आ गया, इसका मैं नाम लेने वाला था।
ओ मिस हो गया, एक मिनट, अब तो नहीं मिस होगा लग। अरे यार एक मिनट भाई साहब, वैसे भाई ये भी अब ख़त्म होने वाला है। कल मैंने इसको बहुत ज़्यादा डैमेज दिया था, मतलब कल मैंने इसको कम से कम 4 या 5 बारी ना अपने एरो से डैमेज दिया था। और अगर हम आज भी इसको थोड़ा बहुत डैमेज देंगे तो ये मर जाएगा आज के आज। एक मिनट भाई साहब, मर जा भाई। लेकिन भाई ये मरने वाला लगता नहीं मुझे इतनी जल्दी। ओ क्या परफेक्ट शॉट मारा। वैसे भाई हम इसे बिना मारे भी मुर्गियों को ले जा सकते हैं, लेकिन भाई अगर यार इसने हम पे हमला कर दिया ना 2-3 बारी तो यहाँ पर हम मर भी सकते हैं। इसलिए हमको भाई यहाँ पर बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है। इसलिए मैं इसको भाई पहले मारूंगा और उसके बाद ही भाई यहाँ पर जो मुर्गियाँ उनको साथ ले जाऊंगा। लेकिन अभी फ़िलहाल ना यार यहाँ पर ना रात हो रही है यार, रात को ना मेरे को थोड़ा कम दिखता है क्योंकि मैं एक इंसान हूँ और ये जानवर है तो उसको रात को सब। ओ देखो भाई ये रहा, ये देखा आपने मुर्गी, और इसका रंग अभी मैंने आपको दिखाया नहीं है। वैसे इसका रंग ना आपको लाल रंग का दिखेगा। एक मिनट, यहाँ पर एक दूसरा मुर्गा भी था, मैंने यहीं कहीं देखा था, मैं आपको दिखाता हूँ। एक मिनट भाई साहब, यहीं कहीं फुदक रहा होगा। और नहीं नहीं ऊपर तो नहीं है, वो नीचे कहीं होना चाहिए। और अरे यार ये पक्षी मेरे पे पत्थर मारे जा रहा है। ओ ये देखो ये रहा एक। अरे कहाँ फुदक रहा है ये, मेरे को आपको उसका रंग, ओ ये देखो मेरे सामने से क्या है ये। एक मिनट, इसको हल्के में बिल्कुल भी नहीं लेना है, अगर हल्के में लेंगे ना तो भाई अपना गेम खत्म हो जाएगा। तो एक काम करते हैं, इसको पकड़ लेते हैं पहले तो। अरे रुक रुक, एक मिनट एक मिनट, वहाँ रुक गया वहाँ रुक गया। अरे यार एक तो इतना फुदकता है, इनको पकड़ना ही मुश्किल है। एक मिनट, ओ रुक गया। चलो भाई एक को तो हमने पकड़ लिया और दूसरे को देखते हैं किधर है, उसको भी पकड़ लेंगे। और मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर मैं सुबह इनको लेके जाऊँ, ठीक है। अभी तो इनका रंग दिख नहीं रहा आपको, लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा ज़रूर। और ओ ये रहा दूसरा। अरे यार इसने मुझे देख लिया। एक मिनट एक मिनट, थोड़ा वेट करते हैं। अबे इतना फुदकते क्यों है यार? एक मिनट एक मिनट रुक जा। अरे एक मिनट, अरे पक्षी भी मेरे पे भाई पत्थर मारने पे हट नहीं रहा है। अरे यार ये इतना क्यों फुदक रहा है? एक मिनट, एक जगह में रहना, तेरे को मैं तेरी असली जगह में ले जाऊंगा, तेरे नए घर में। इतना क्यों फुदक रहा है ये, किधर गया? अरे भाई साहब अभी तो यहीं पर ही था। एक तो भाई ये जो पक्षी है ना, ये कोई सा भी जानवर चुटकियों में गायब हो जाता है भाई। आप उसको कहीं भी अरे यार ये पत्थर फेंक रहा है इतने बड़े बड़े, और वो मेरे को दिख नहीं रहा है कहीं भी। एक मिनट एक मिनट, यहीं कहीं उसको होना चाहिए था। एक मिनट भाई साहब, यहाँ कहीं, ओ दिख गया दिख गया दिख गया, ठीक है। अरे यार मुझे पकड़ना ही पड़ेगा चाहे जो मर्जी हो जाए। मैं अपना यहाँ पर ना एक भी एमओ वेस्ट नहीं करना चाहता था, लेकिन क्या करूँ भाई, करना पड़ गया मेरे को। और हमने भाई यहाँ पर दोनों के दोनों को पकड़ लिया है। और अभी हम यहाँ पर क्या करने वाले भाई, एक को अपने साथ ले जाने वाले हैं। एक मिनट किधर गया? हाँ देखो ये वाला मुझे आ, इसका रंग तो नीला ही दिख रहा है यार।
यहाँ पर मैंने अलग अलग रंग के देखे थे, लेकिन क्या पता अभी यहाँ पर रात है तभी इसका रंग मुझे नीला दिख रहा है और दूसरे वाले का भी नीला ही दिख रहा है। यार चक्कर क्या है? यहाँ पर मैंने देखे थे लाल रंग के मुर्गे थे, लेकिन अभी इनका रंग मुझे नीला दिख रहा है, शायद से अंधेरे करके हो रहा है। एक मिनट भाई साहब, हम एक काम करते हैं, इसको अपने Raft में छोड़ के आते हैं और सुबह को देखते हैं इनका असली रंग क्या है, ठीक है। अगर भाई यहाँ पर इन्होंने बच्चे दे दिए ना भाई मज़ा आ जाएगा। मैं तो भाई इनके ने एक मिनट, ओ ये भाग गया। अरे यार ये कैसे भाग गया? अरे भाई यार रुक एक मिनट यार, मेरे को उसको दोबारा से पकड़ना पड़ेगा। भाई कितनी तेज भाग रही है। एक मिनट एक मिनट रुक जाओ भाई साहब, रुक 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 रुक। ओ पकड़ लिया दोबारा से। भाई साहब ये तो बहुत ज्यादा तेज भागता है, पता नहीं मेरे हाथ से कैसे छूट गया ये। खैर चलो कोई बात नहीं, इसको हम यहाँ पर रख देते हैं। हाँ यहाँ पर इसका घर में आ चुका है और ये रंग तो भाई नीला ही, हाँ देखो भाई ये थोड़ा अलग रंग का, नहीं नहीं सेम रंग के लग रहे हैं। एक मिनट भाई साहब, ये मेरा पीछा नहीं छोड़ेगा चाहे जो मर्जी हो जाए। तो अभी फिलहाल भाई यहाँ पर हम सोने वाले हैं और देखेंगे सुबह भाई इसका क्या रंग होता है। मेरे को तो लग रहा है भाई ये भी नीले रंग का है, ठीक है। अब पता नहीं भाई यार, मेरे को अंधेरे में लग रहा है कि ये नीले रंग का है कि ये वाकई में नीले रंग का है, लेकिन जहाँ तक मैंने देखा था भाई उनमें से एक मुर्गा लाल रंग का था और दूसरा भूरे रंग का था। ओ भाई साहब देख रहे हो उसका रंग अलग है भाई इससे। तो पता नहीं अब ये मुर्गा भी अंडा देता है या फिर ये बच्चे भी कर सकते हैं, अब ये नहीं मुझे पता। अगर भाई इनसे बच्चे होने लग जाएंगे ना तो मज़ा आ जाएगा। फिलहाल भाई यहाँ पर ना हम इनके ऊन काट लेते, ऊन बहुत ज़्यादा है तो अभी धीरे धीरे करके हम यहाँ पर इकट्ठे कर रहे हैं ऊन को। और जैसे हमारे पास यहाँ पर पंद्रह बीस ऊन हो जाएंगे ना, उसके बाद तो भाई यहाँ पर हम बनाएंगे अपने लिए आर्मर, ठीक है गाइस। भाई यहाँ पर अब हो चुकी है दोपहर और मैंने खाना पीना ले लिया है, तो अब हम जा रहे हैं हमारे दूसरे मुर्गे की तरफ जिनको भाई हमने कल कैद कर लिया था। तो अभी भाई हम उसको लेके आने वाले अपने Raft में। लेकिन भाई साहब यहाँ पर जो वो खतरनाक पक्षी है ना, वो भाई मेरा पीछा छोड़ ही नहीं रहा है। वो भाई मेरे को काफ़ी बारी डैमेज दे चुका है, लेकिन यार यहाँ पर मैंने थोड़ी सी दवाई वगैरह लगा ली जिससे मेरी हेल्थ वापस आ चुकी है। तो हमें भाई इसका जो गेम है ना जल्दी से जल्दी ख़त्म करना पड़ेगा, नहीं तो भाई ये मेरे को ही मार देगा। एक मिनट भाई, अब तू आ जा, अब तो तेरा गेम ख़त्म है। ओ भाई साहब ये सही में मर गया, देख रहे हो भाई कितने, अरे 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 ओ यार ये तो नीचे गिर गया भाई, ये बहुत ज़्यादा बड़ा है, देख रहे हो कितना ज़्यादा बड़ा है ये। फिलहाल एक दो मैं तीर भाई इसको और मार देता हूँ कंफर्म करने के लिए कि ये मर चुका है। खैर ये तो मर ही चुका है, लेकिन भाई इसने मेरी बहुत ज़्यादा हवा टाइट कर दी थी। भाई इसने मेरे को ना दो तीन बार तो पत्थर ढंग से मारे थे जिसमें मेरी हेल्थ ना काफ़ी ज़्यादा चली गई थी। लेकिन फाइनली हमने उसको यहाँ पर लेटा दिया है और अभी हम जाने वाले अपने दूसरे मुर्गे को पकड़ने के लिए और देखते भाई यहाँ पर यार उसका रंग किस तरीके का होगा। फिलहाल मेरे ख्याल से हम सही रास्ते पे चल रहे हैं कि नहीं।
ये वाली जगह मुझे लग नहीं रही कि यहाँ पर मैंने पकड़ा था अपने मुर्गे को। आ, एक मिनट भाई साहब, ये तो मुझे कोई और ही रास्ते पे ले जा रहा है। क्या पता यहाँ पर हमें कुछ नया देखने को मिल जाए। ओ ये कुछ नया रास्ता लग रहा है मेरे को। नहीं नहीं नहीं, मेरे ख्याल से हम गलत जगह में आ गए हैं। और अरे अरे नहीं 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 नहीं, अरे यार हम गलत जगह में आ गए और नीचे भी आ गए। यार इतना ऊपर जाने में जो मेहनत लगती है वो मैं ही जानता हूँ। मतलब भाई इतने ऊपर हम पहुंचने वाले थे, लेकिन हम गलत रास्ते के चक्कर में ना थोड़ा सा फिसल गए और नीचे आ गए। वैसे भाई यहाँ पर ना मुझे दो तीन काम और करने थे। मुझे यहाँ पर ना आम के ना थोड़ी सी गुठलियाँ चाहिए थी ताकि इनसे मैं पेड़ उगा सकूँ अपने Raft में ना। तो यहाँ पर भाई मैं थोड़े बहुत आम के जो पेड़ है ना बचे कुचे, उनको तोड़ लेते हैं और इनके बीज हमें मिल जाएंगे, तो इनके बीज से ना हम पौधे उगा सकते हैं। ओ भाई साहब इसे हम काट सकते हैं क्या इतने बड़े पेड़ को? एक मिनट एक मिनट कोशिश कर-, अरे भाई मैं ऊपर चढ़ सकता हूँ इसके, क्या बात है भाई। यहाँ पर मैं पेड़ के ऊपर चढ़ सकता हूँ। इसको मैं काट तो नहीं सकता हूँ, लेकिन देख रहे हो भाई इसके ऊपर मैं ना आराम से चढ़ सकता हूँ, लेकिन इसे कुछ कर नहीं सकता, तो कोई बात नहीं। ओ भाई साहब ये ओ एक गुफा मिल गई हमको यहाँ पर एक, क्या बात है। यहाँ पर तो ढेर सारे मशरूम वगैरह रखे हुए हैं और हम मशरूम का कुछ ना कुछ तो कर पाएंगे। अरे यार यहाँ पर तो ये सब तो पड़ा है मेरे पास यार, मशरूम भी ले ही लेते हैं वैसे कुछ। ओ भाई साहब ये देखो खजाना तो असली यहाँ पर छुपा हुआ है और इसके अंदर कुछ खास नहीं है और इसमें भी कुछ खास नहीं है। हाँ दो हमें यहाँ पर गिफ्ट मिल चुके हैं, उसके अंदर हमें डेकोरेशन का सामान मिल जाएगा जिससे हम अपनी बोट को ना सजा सकते हैं। वैसे सजाने से याद आया कि यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ कि हम अपनी बोट को ना थोड़ा यार उसकी लुक चेंज करते हैं, थोड़ा उसको सजा सजा के रखते हैं, क्योंकि यार हमारी बोट ना काफ़ी बोरिंग सी लगती है, तो उसको थोड़ा ना भाई मरम्मत की लोड है और हम यहाँ पर आने वाले टाइम में ना उसकी थोड़ी बहुत मरम्मत करेंगे ताकि वो दिखने में थोड़ी बढ़िया लगे। तो फिलहाल तो भाई अभी हम जा रहे हैं अपने दूसरे मुर्गे के पास, क्योंकि हमने यहाँ पर एक गलती करी और उसके चक्कर पे हम इतना ज़्यादा नीचे आ गए कि, कि वापस हमें जाने में अब कम से कम 15 से 20 मिनट लगने वाले हैं। और राइट गाइस भाई यहाँ पर हम वापस से आ चुके हैं अपने Raft में और अपने साथ लेके आए एक नए मेहमान को, और इसका रंग है भाई यहाँ पर लाल रंग का। तो यहाँ पर भाई हमारे पास ना अब 3 टाइप के मुर्गे हो चुके हैं। एक मिनट यार, ये शार्क ना मुझे इतना ज़्यादा परेशान करती है, किधर गई वो, कहाँ पर है ये? एक मिनट, यहीं कहीं थी। एक मिनट भाई साहब गायब ही हो गई है तो। ओ अरे तू पीछे से हमला करती है, मैं तो डर ही गया था भाई यार। कभी कभी तो ये मेरे को डराई देती है, आजा बेटा आजा, तेरे से मैं डरने वाला तो बिल्कुल ही नहीं हूँ। ये ले, वैसे अभी तेरे को मारने का मूड नहीं है, नहीं तो तेरी मैं यहीं पर ही बत्ती खलास कर देता। फिलहाल भाई हमारे पास यहाँ पर तीन टाइप की मुर्गियाँ हो चुकी है, ब्लू, ब्राउन और रेड। और भाई तीन तीन वैरायटी की मुर्गियों को देख के तो मज़ा ही आ गया है। फिलहाल यहाँ पर हमको अलग अलग टाइप के अगर एनिमल भी मिल जाते ना तो और ज़्यादा मज़ा आ जाता। फिलहाल भाई मेरे ख्याल से आज तो हमने ना बहुत ज़्यादा मेहनत कर ली है, ठीक है। यहाँ पर हमने काफ़ी कुछ कर लिया है और आने वाली इससे भी ज़्यादा वीडियो मज़ेदार होने वाली है। तो यार अगर आपको वीडियो पसंद आती है ना तो लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना दोस्तों के साथ। और जो लोग मेरी वीडियो को पहली बारी देख रहे हैं ना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलना, क्योंकि आने वाली वीडियो ना इससे भी ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। तो याद से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। बाकी मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Bye bye.